हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आजकल हर कोई कंटेंट क्रिएटर है, आप लोग सब जो है इंस्टाग्राम पे यहाँ वहाँ वीडियोस तो डालते होंगे और अच्छी वीडियो के लिए अच्छा ऑडियो होना बहुत जरूरी है। अब आईफोन का जो माइक्रोफोन है जो इनबिल्ट आता है वो तो बहुत ही अच्छे क्वालिटी का होता है, लेकिन फिर भी एक डिस्टेंस पे जाने के बाद वो काफी नॉइज भी कैप्चर कर लेता है। तो यहाँ पे एक्सटर्नल माइक की आपको जरूरत पड़ती है। अलग अलग एक्सटर्नल माइक जो है मैं उसको टेस्ट करते रहता हूँ। तो आज मेरे पास एक वायरलेस माइक है जो कि टू परसेंट माइक है। ये है Hollyland Lark M one. ये एक टू परसेंट वायरलेस माइक है जो आईफोन के साथ भी कनेक्ट होता है, कंप्यूटर के साथ भी कनेक्ट होता है, कैमरा के साथ भी कनेक्ट होता है। इसको टेस्ट करने वाले हैं। ये एक रिव्यू यूनिट है जो इस कंपनी ने मुझे भेजा है, बट जो भी ओपिनियन है मेरा इस वीडियो के अंदर ये मेरा खुद का है, मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन है और ये वीडियो उनकी तरफ से स्पॉन्सर्ड नहीं है। अगर आपको यहाँ पे पेड प्रमोशन लिखा आ भी रहा होगा वो मैंने इसलिए डाला हुआ है क्योंकि रिव्यू यूनिट भी मिलता है तो हमको वो चीज डालनी पड़ती है, just to be clear. Box जो है Hollyland Lark M one का कुछ इस तरीके से देखने मिलता है। यहाँ पे कुछ उसके फीचर्स लिखे हुए हैं, एक एक करके बताने की आपको जरूरत नहीं। पीछे भी कुछ फीचर्स है और इसका जो प्राइस है अप्रोक्सीमेटली ग्यारह से बारह हजार रुपए का। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा अगर आप परचेज करना चाहते हैं इस वीडियो को देखने के बाद, सेटिस्फाई होने के बाद। इस माइक्रोफोन सिस्टम के साथ आपको इस तरीके का एक कैरी पाउच देखने मिलता है जो कि काफी अच्छा है देखने में, और इसके अंदर आप इस माइक के साथ जो है बाकी कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी चाहे तो रख सकते हैं। कुछ डॉक्यूमेंट्स भी मिलते हैं जैसे user manual, quick start guide और वारंटी डॉक्यूमेंट्स। फिर आपको मिलता है ये चार्जिंग केस जिसके अंदर आपका माइक्रोफोन और रिसीवर वगैरह रखे हैं। इसको थोड़ी देर के बाद देखते हैं। सबसे पहले और क्या एक्सेसरीज है वो देख लेते हैं बॉक्स में। तो यहाँ पे आपको दो डेड कैट भी मिल जाते हैं जो माइक के ऊपर लग जाते हैं ताकि थोड़ी नॉइस कैंसिलेशन और विंड नॉइस जो है उसको सप्रेस करने में हेल्प हो सके। दो टाइप की three point five M M वाली केबल्स मिलती है, एक जो है टी आर एस और दूसरी टी आर आर एस वाली है जो कि एक फोन में कनेक्ट हो जाती है और दूसरी जो है कैमरा के साथ। और एक type C to U S B cable मिलती है जो कि माइक को आपके लैपटॉप या फिर आपके आईपैड वगैरह के साथ कनेक्ट करने में काम आ जाएगी, क्योंकि आप इसके साथ भी इसको यूज कर सकते हैं। और आपको लाइव स्ट्रीमिंग करना है, ये सब करना है तो ऑब्वियसली आप कंप्यूटर के साथ इसको कनेक्ट करना चाहेंगे। अब यहाँ पे इसका चार्जिंग केस जो है वो चेकआउट कर लेते हैं। तो चार्जिंग केस जो है बहुत ही लाइट और कॉम्पैक्ट है। इसके बॉटम में आपको एक टाइप सी पोर्ट मिलता है जो कि इसको चार्ज करेगा। सामने जो है आपको यहाँ पे एल ई डी इंडिकेटर लाइट्स है जो कि इसकी चार्जिंग बताएगा जब आप इसको चार्जिंग पे लगाएंगे। अंदर कुछ इस तरीके से जैसे एयरपॉड्स रखे होते हैं वैसे आपके माइक और उसका रिसीवर जो है रखा हुआ है। इस तरीके से जो है आप इसको इजीली निकाल सकते हो। जब वापस डालेंगे तो ये चार्जिंग करना शुरू कर देते हैं। और तीनों की चार्जिंग इंडिकेशन के लिए यहाँ पे एक L E D indicator light individually दी हुई है। ये जो केस है ये फोर्टीन हंड्रेड एम एच कैपेसिटी की बैटरी का आता है जो कि इन दोनों माइक्स और रिसीवर को फुल चार्ज करता है दो बार। रिसीवर आता है two hundred M H capacity की बैटरी के साथ और जो ट्रांसमीटर है या माइक्रोफोन है वो आते हैं one forty M H capacity की बैटरी के साथ। जो इनकी बैटरी लाइफ है वो इस रिसीवर की एज वेल एज ट्रांसमीटर्स की यानी कि माइक्स की जो है वो एट आवर्स है जो कि काफी ज्यादा होती है। आपका काम आराम से हो जाएगा इसमें। और चार्ज करना भी ईजी है क्योंकि आप डायरेक्टली इसके अंदर रखेंगे और चार्ज होना शुरू हो जाएगा। और चार्जिंग टाइम इन तीनों चीजों का जो है वन पॉइंट फाइव आवर्स है, तो ज्यादा नहीं है और थोड़ा बहुत चार्ज करके भी आप अपना काम चला सकते हो। अब बात करें इनके रेंज की तो रेंज जो है इन माइक्स का है अप टू टू हंड्रेड मीटर्स अगर लाइन ऑफ साइट में है, और अगर बीच में कोई ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह है तो फोर्टी मीटर्स है। तो ये चीजें भी हम चेकआउट करेंगे जब हम बाहर जाएंगे। तो अभी जो रिसीवर है ये कैमरा पे या फिर आपके फोन पे जो है कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव आउट लिखा हुआ है, इसमें से ऑडियो आउट होगा। उसके नीचे एक मैनुअल ऑन ऑफ का बटन है जिसकी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। और इस साइड में आप वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो, कुछ मोड्स है जो स्विच कर सकते हो, आगे बताऊंगा आपको। माइक्रोफोन कुछ इस तरीके से आपको देखने मिलता है। यहाँ पे एल ई डी इंडिकेटर लाइट है, ऊपर जो है यहाँ पे इसका माइक दिया हुआ है, पीछे क्लिप है जो आपके कॉलर पे अटैच कर देगी इसको। इस साइड पे एक मैनुअल ऑन ऑफ का बटन है जिसकी आपको जरूरत नहीं पड़ती, और यह है नॉइस कैंसिलेशन वाला बटन। केस में से निकालते ही ये डिवाइसेस ऑटो पेयर हो जाते हैं और यहाँ पे एल ई डी इंडिकेटर light से आपको पता भी चल जाएगा कि पेयर हो चुके हैं। और तीनों डिवाइसेस को आप इंडिविजुअली चार्ज कर सकते हो। इनके बॉटम में जो है आपको एक टाइप सी पोर्ट भी मिलता है। तो केस अगर चार्ज नहीं है और आपको इंडिविजुअली चार्ज करना है तो ये भी पॉसिबल है। हम यहाँ पे इस माइक को कैमरा पे कैसे कनेक्ट करते हैं बता देता हूँ। देखिए ये रिसीवर है जो कि आपके कैमरा में इस तरीके से ऊपर जो है लग जाएगा। कैमरा को कनेक्ट करने के लिए जो वायर आती है जिसके दोनों एंड्स ब्लैक है, उसको यहाँ पे आपको रिसीवर में डाल देना है और दूसरा एंड जो है आपके कैमरा के ऑडियो जैक में लग जाएगा। कैमरा में इसको लगाने के बाद यहाँ से आप वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हो, आपके कैमरा की जो इंटरनल वॉल्यूम है, और इसको आप सिंक कर सकते हैं प्रॉपरली। और अगर आपको सिर्फ एक ही माइक इस्तेमाल करना है तो एक माइक को आपको केस में जो है डाल देना है वापस और ये ऑफ हो जाएगा ऑटोमेटिकली। क्योंकि आप एक ही माइक का इस्तेमाल करें तो यहाँ पे जो वॉल्यूम डाउन बटन है इसको प्रेस एंड होल्ड के रखिए फाइव सेकंड्स के लिए और यहाँ पे ग्रीन लाइट आ जाएगी, जिसके बाद ये माइक्रोफोन जो है मोनो मोड में आ जाएगा। और यहाँ पे जब आप बात करेंगे तो दोनों ट्रैक एक साथ रिकॉर्ड होते रहेंगे आपके। अब ये माइक्रोफोन जो है यहाँ पे मैंने अपने टी शर्ट के कॉलर में लगा दिया है और ऑडियो लेवल जो है उसको मीडियम पे रखा है, क्योंकि यहाँ पे तीन ऑडियो लेवल्स है, लो, मीडियम और हाई। आपके कैमरा के सेटिंग के हिसाब से आप उसको सेट कर सकते हो और इसके क्विक स्टार्ट गाइड के अंदर ये सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। और ये एडजस्ट करने के लिए आपको रिसीवर पे प्लस और माइनस के बटन दिए हुए हैं। ये मीडियम लेवल की जो ऑडियो है इस माइक के जरिए से जो मेरे कैमरा में रिकॉर्ड हो रही है वो आपको कैसे सुनाई दे रही है मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि इसके पहले जो ऑडियो आप सुन रहे थे वो मेरे काफी महंगे माइक्रोफोन की ऑडियो है जो कि एक शॉटगन माइक है, तो ऑब्वियसली वो डायरेक्शनल माइक है और ये ओमनी डायरेक्शनल माइक है, यानी कि सब जगह की ऑडियो ये कैप्चर करता है। तो कैसा लगा आपको ऑडियो क्वालिटी इसकी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अब कैमरा की क्वालिटी और कैसे कनेक्ट करना है आपको बता दिया। अब इसको आप अपने आईफोन के साथ या एंड्रॉइड फोन के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हो, तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा आईफोन जो है मैंने इस ट्राइपॉड पे लगाया हुआ है और एक मोबाइल होल्डर भी है। आप मोबाइल होल्डर के साथ यूज करो, अलग यूज करो, आपकी मर्जी है। अब फोन को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे जो केबल आती है इसका एक एंड ग्रे वाला है, उसमें ब्लैक एंड आपको ये रिसीवर में लगा देना है और ग्रे एंड जो है आपको इस टाइप के कनेक्टर में लगाना पड़ेगा जो आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। आईफोन के लिए भी अलग से आता है, एंड्रॉइड फोन के लिए भी। ये इसके साथ आता नहीं है, साथ में होता तो बहुत अच्छी बात होती है। तो यहाँ पे इस कनेक्टर में ये वाला पोर्ट हम लगा देते हैं और ये रिसीवर को इस फोन माउंट के ऊपर रख देते हैं और ये बस आपके आईफोन के अंदर या एंड्रॉइड फोन के अंदर आपको इस तरीके से कनेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपका काम हो गया। आपको कोई भी स्पेशल एप्लीकेशन की जरूरत नहीं होती है एटलीस्ट आईफोन्स के लिए। और यहाँ पे बस आपके फोन को अनलॉक करो और वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन कर लो। अब चलिए अपने फोन पे किस तरह की क्वालिटी आती है चेक करते हैं। तो अब आउटडोर्स में हम आ गए हैं। आईफोन से मैंने आप इस माइक को कनेक्ट कर दिया है और सबसे पहले हम कर रहे हैं यहाँ पे इसका रेंज टेस्ट। तो यहाँ पे हम अल्ट्रा वाइड पे स्विच करते हैं और अभी आपको समझ में आएगा कि कितनी दूर पे मैं खड़ा हूँ। ईजिली फिफ्टी मीटर्स की दूरी पे जो है मैं खड़ा हूँ और धीरे धीरे चलते चलते जो है मैं आगे आ जाता हूँ। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है कि ऑडियो क्लियर है या नहीं है, क्योंकि इसका जो रेंज है फोर्टी मीटर से टू हंड्रेड मीटर्स तक का है। टू हंड्रेड मीटर्स तब जब बीच में कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है जैसे अभी, और फोर्टी मीटर्स तब जब बीच में कोई दीवार वगैरह है तब। तो यहाँ पे टू हंड्रेड मीटर्स तो पीछे नहीं जा सकता, लेकिन एक फिफ्टी मीटर्स जाके मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके की ऑडियो जो है आप एक्सपेक्ट कर सकते हो और किस तरीके का रेंज आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। तो गाइज अब हम टेस्ट कर रहे हैं इसका जो डुअल माइक मोड है या टू पर्सन मोड है वो। तो मेरे साथ में यहाँ पे मूसा है। मूसा हाय बोलो सबको।
हाय।
तो इनसे कोई सवाल पूछेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ऑडियो जो है किस तरीके से कैप्चर हो रही है। एक ट्रैक पे मेरी ऑडियो, एक ट्रैक पे उनकी ऑडियो इस तरीके से कैप्चर करता है। मूसा आप कौन सी क्लास में हो?
फर्स्ट सी, अभी सेकंड सी में जा रहा हूँ।
अभी सेकंड में जा रहे हो। तो आपके पास फ़ोन है क्या? कौन सा फ़ोन यूज़ करते हो आप?
Fourteen plus.
Fourteen plus use करते हो?
हाँ।
तो आपका फेवरेट फ़ोन वही है फोर्टीन प्लस?
नहीं, आईफोन ऐसे भी है और वो भी है।
आईफोन ऐसी भी है।
हाँ।
सैमसंग का नहीं पसंद आपको फ़ोन?
नहीं।
एंड्रॉयड फ़ोन नहीं अच्छे लगते, आईफोन ही पसंद है?
एंड्रॉइड थोड़े बहुत अच्छे लगते हैं जब स्क्वायर होता है उनका कैमरा।
हम्म अच्छा, तो फोर्टीन प्लस पे करते क्या हो? फ़ोन करते हो क्या किसी को?
फोन भी करता हूँ, गेम भी खेलता हूँ।
कौन सा गेम आपका फेवरेट?
कॉल ऑफ ड्यूटी और Call of Duty Modern Warfare two.
Call of Duty खेलते हो?
हाँ।
और कुछ कार्टून वार्टून भी देखते हो क्या?
हाँ।
अच्छा, और आईफोन ऐसी क्यों पसंद है?
आईफोन ऐसे मेरा पुराना दोस्त है।
और गेम कौन सा पसंद है आपको फ़ोन के अलावा? बाहर कौन सा गेम पसंद है?
बाहर क्रिकेट, फुटबॉल, स्विमिंग।
ठीक है मूसा, thank you. तो मूसा का बहुत बहुत thank you. और यहाँ पे आपको समझ में आ गया हो कि जब आप किसी का इंटरव्यू ले रहे हो तो टू परसेंट मोड में किस तरीके से आपको ऑडियो मिलेगी। अभी हम लोग एक पब्लिक प्लेस पे आए ताकि इसका नॉइस कैंसिलेशन चेक कर सके। अभी ये नॉइस कैंसिलेशन मोड इसमें कोई भी मैंने ऑन करके नहीं रखा हुआ है, और अभी मैं नॉइस कैंसिलेशन मोड जो है एक बटन प्रेस करते ही ऑन करता हूँ। तो अभी जो है यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन ऑन हो चुका है और अभी आपको समझ में आ रही होगी कि ऑडियो क्वालिटी कैसी है, आसपास का जो नॉइज़ है वो क्या ये सप्रेस कर रहा है नहीं कर रहा है। आपको जो भी समझ में आ रहा है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। मैं भी जब आप स्टूडियो जाऊंगा वापस तो जाके वहाँ पे चेक करूंगा कि नॉइस कैंसिल इसने किया है या नहीं किया। तो गाइस सारी टेस्टिंग करके मैं वापस आ चुका हूँ। मैंने एक दिन का टाइम लिया जहाँ पे मैंने सारे ऑडियो सैंपल्स वगैरह जो है प्रॉपर्ली देखे, जो अभी आपने वीडियो के अंदर देख और सुन चुके हो। यहाँ पे कुछ बातें जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ इस वर्डिक्ट के अंदर, जो बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, सब मेरे थॉट्स है, जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात, यहाँ पे मैंने ये जो डेड कैट है या विंडशील्ड है, ये मैंने इन माइक्रोफोन के ऊपर इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से विंड नॉइज जो है बिल्कुल भी कट हो गई। आपने देखा होगा ऑडियो सैंपल में जो मैं आउटडोर्स में लिया, थोड़ी बहुत तो हवा होती है लेकिन विंड नॉइज जो है बिल्कुल भी वहां पे थी नहीं। सेकंड चीज जो मुझे यहाँ पे अच्छी लगी वो है कि इसका रेंज काफी बढ़िया है और इतने दूर से भी कोई भी मुझे जो है इसके अंदर आवाज कटती टूटती नजर नहीं आई। तीसरी चीज यहाँ पे जो मुझे इसके अंदर अच्छी लगी वो है इसका फोन के साथ सपोर्ट, मतलब इजीली आप इसको कनेक्ट कर सकते हो अपने एंड्रॉइड फोन के साथ, आईफोन के साथ, और यहाँ पे ऑडियो क्वालिटी भी जो है फोन के साथ वो अच्छी निकल के आती है। और जो प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है उसमें आपको यहाँ पे डुअल माइक्स भी मिल जाते हैं और क्वालिटी भी इसकी जो है फोन के साथ काफी अच्छी निकल के आती है। अगर बात करें हम नॉइस कैंसिलेशन की, जो मैंने आउटडोर में शूट किया आपको बताया, तो है तो काफी अच्छी चीज, लेकिन अगर आप प्रॉपर एक ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे और उसको बाद में जब एडिटिंग सॉफ्टवेयर है उसमें नॉइस कैंसिलेशन अप्लाई करेंगे, जैसे फाइनल कट प्रो में आता है, तो वो ज्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि आउटडोर में अगर आप डायरेक्टली इस बटन से नॉइस कैंसिलेशन करते हो तो हाँ आपका काम तो चल जाएगा जो कि रील्स वगैरह के लिए, लेकिन अगर बड़ी वीडियो बनाते हो तो उसमें उतनी अच्छी नहीं लगेगी वो ऑडियो। तो नॉइस कैंसिलेशन में इंप्रूवमेंट हो सकता है, या फिर आप अपने हिसाब से नॉइस कैंसिलेशन पोस्ट प्रोसेसिंग में कर सकते हो, वो भी ईजी है। अब बात करें डी एस एल आर और मिररलेस कैमरा के साथ इसकी जो ऑडियो क्वालिटी निकल के आती है, तो हाँ ये भी काफी अच्छी है, लेकिन इसमें और जो है बेटर ऑडियो क्वालिटी निकल के आ सकती है अगर आप और महंगा माइक अफोर्ड कर सकते हो तो। लेकिन जिस प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है उस हिसाब से जो ऑडियो क्वालिटी है इसकी डी एस एल आर और मिररलेस कैमरा के साथ भी जो है काफी कमाल की निकल के आई है फॉर अ वायरलेस माइक, और वो भी टू पर्सन मोड के साथ जो आता है या टू ट्रांसमीटर्स के साथ आता है उसके लिए काफी सही है। और प्राइस के हिसाब से ये माइक बिल्कुल भी जो है वैल्यू फॉर मनी, और आप इसको लेंगे तो आप पछताएंगे नहीं। हाँ आपका बारह हजार का बजट नहीं, आपका चालीस हजार का बजट है, पचास हजार का बजट है, तो और भी बेहतरीन माइक जो है मार्केट में अवेलेबल होते हैं। ऐसा नहीं कि ये the best mic है, लेकिन जिस प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है उस हिसाब से ये वैल्यू फॉर मनी जरूर है। तो ये था दोस्तों मेरा video Hollyland Lark M one का आपको कैसा लगा ये माइक मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके इसको परचेस कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.